तो आज हम जिस वीडियो पार यक्ट करना जा रहे हैं वीडियो का टाइटल है मोदी ने हमारे मूँ पर जो तार ठपड जड़ दिया पाकिस्तान उची खाव दुनिया की सबसे बड़ी जम्हूरियत भारत के वजीराजम नरिंदर मूदी के सासों की मालियत तीन करोड रुपए और उनके पास कोई घर कोई गाड़ी नहीं है जाती क्या कहेंगे क्या भारती वजीराजम नरिंदर मूदी साब अनबीटेबल है और ये रिपोर्ट ये डॉक्यमेंटरी पब्लिश हुई है अब बंदादा लगाओ दुनिया की सबसे बड़ी डिमोक्रिसी का वजीराजम लेकिन इग्जैक्ली दस साल के बाद वेस्ट उनको तंतों पर बिठाता है और ऐसे वेलकम करता है इरपोर्ट पर उनकी करंसी जो है एक्सचेंज हो उस पर हाम पर्चेजिंग कर सकते हैं इंटरनेशनल एरपोर्ट पर ये एक एजाज आए गैस तो उसने पांच्वी बड़ी ताकत एकॉनमी के हवाले से बना दिया मौल को पर कैपिटा इंकम पांच हजार डॉलर से बढ़के साथ हजार हो गई मूदी के दोर पाकिस्तान से बखर बहुत बैए इंडिया वेकिन हम लोग उनकी तरह देखेंगे सबब नी सीखते हैं लोग बस यही कहते हैं दिल में एक बार बना लीवे के हमारे दुश्मन और दुश्मन ही रही है यह जाते हैं पैसे मांगते हैं तो कहना तो उनका ठीक है बिलकुल कि यह बिकारी है और बैगर है इससे पहले देखो बात सनो फर्क होता है जो एकॉनमी में कर दिखाया है उसको भी कोई बीट नहीं कर पा रहा है अपादरी मुझे पिछले दिनों को दिखा रहा था कि वो कहीं किसी ने चाय शाय आफर की मैं इक रीव बूर वाँ तो अच्छी चाय है मैं तो खुद चाय वाला हूँ तो मुझे चाय की बड़ी पहचान वो अपने लोगों के लिए बिश्तरीन कर रहा है नमस्त दोस्तो जेहिंद हिंदोस्तान स्पेषल में आपका स्वागड़ा दोस्तो जैसा के दोस्तो आपने कलिक में देखा पाकिस्तनी मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि एक तरह से प्राइमनेस्टर मोदी ने पाकिस्तान के मूँँपर जोरदार तमाचा मारा है पाकिस्तान के लीडर्स को ये बताया है कि नेता कैसा होता है उनकी संपत्ती देख पाकिस्तानी मीडिया प्राइमनेस्टर मोधी की तारीफ करता नितकरा पाकिस्तानी मीडिया ये बता रहा है कि एक तरह से प्राइमनेस्टर मोदी ने हमारे लीडर्स के मूँ पर तमाचा जड़ दिया है जिनकी संपत्ति अर्बों नहीं खर्बों में है प्राइमनेस्टर मोदी ने मंगरवार को लोकसबा चुनाव के लिए जब वारा नसी चे तीसीरी बार अपना नामांकर भरा पाकिस्तानी मीडिया की होच उड़ गए पाकिस्तानी मीडिया उनकी संपत्ति देख सकते में है प्राइमनिस्टर मोदी की कुल संपत्ती 3.0 क्रोड रुपए है चुनाव का नामांकन पत्र भनने वाले हरेकम इद्वार कुनियम के अंसार अपनी पूरी संपत्ती और देन्दारियों का हिसाब देना पड़ता है प्राइम्निस्टर मोदी की संबत्ती में निवेश के साथ साथ चलर अचल दोनों संबत्तियां शामिल हैं वहां पर जाकर जर्मनी में रहकर भी उनके साथ काम किये तो मेरे लिए तो भी बिल्कुल एक इस तरीके से के बहुत ही जबरदस्त एक औरगनाइजेशन और उसने एक डॉक्यूमेंटरी रिपोर्ट बनाई है भारत के इस वक्त इलेक्शन और उसमें कौन कहां पर खड़ा ह तो इसके उपर बात किये लेते हैं आप यह देख भी लीजएगा डॉक्यूमेंटरी और इसके उपर मैं अनैलेसिस पेश करूंगी और आप सबके कॉमेंट्स तो हैं इस वक्त जारी हैं बहुत शुक्री आप देख रहे हैं तैंक यू सो मच और इस लाइफ स्ट्रीम में ह जो एस्ट्रॉलोजी है उसकी कुछ जरा नाप तोल के और देख कर बता रहे हैं कि कौन आ रहे हैं उस पे हम जरा बाद में आते हैं सबसे पहले डी डेबल्यू डॉचे वेले की यह डॉक्यूमेंटरी जिसमें वो कहते हैं दिस इस हिम दिर इस नो आर्टरनेट और इस डॉक्यूमेंटरी में जहां उन्होंने ये बात की है जो कि इसका जो टाइटल है वो यह है कि हाव नरेंदरमूदी मेड हिमसेल्फ अन्बीटिबल नरेंदरमूदी साहब ने अपने आपको अन्बीटिबल कैसे बनाया इसको इससे ये तो पता चली गया कि he is unbeatable क्योंकि वो यह एक्स्पेंड कर रहे हैं कि उन्हेंने अन्बीटिबल अपने आपको कैसे बनाया लेकिन इसमें कि जो स्टार्ट होता है इसका इस रिपोर्ट का उसमें वो कहते हैं कि जो इंडिया का election है, the biggest election ever, दुन्या का सबसे बड़ा ये election है, and it's likely to be democratic free and fair election. But, everyone knows, who is going to win? उनका ये कहना है, कि सब को ये पता है कि कौन जीतेगा, या कौन जीतने वाला है. अचा फिर इस में उन्होंने ना सरफ ये कि इंडिया में रहने वाले जो लोग हैं, उनसे बात्चीत की है, और उनसे पूचा है, उनका क्या कहना है, बलकि इसमें उन्होंने कुछ एक author और एक senior analyst को लिया है और उनसे भी बात की है. कि वो जरा तज्जिया करें, वो बताएं कि ये क्या है, क्या फिनोमेना है ये, जो मूदी का फिनोमेना है, तो जैसा मैंने आपको कहा कि उसका result यहीं निकला कि this is him, और इस documentary में मौजूद लोगों का यह कहना था कि there is no alternate, नजर नहीं आ रहा है ऐसा कि कोई अच्छा, फिर उसमें उन्होंने कुछ ऐसे clips चलाएं, नरेंदर मूदी साहब के जिसमें उन्होंने कहा कि जब आजादी के सौ साल जो है, वो मनाएगा 2047 कि उन्होंने बात की, तो उन्होंने कहा कि मेरा देश, मेरा देश विक्षित भारत बनके रहेगा, यह जो उनकी एक campaign उसकी बात की जा रही है, आच्छा अब इसमें जो ज उनका ही कहना था कि देखिए कैसे उन्होंने डिजिटल इंडिया कर दिया, हर चीज़ डिजिटाइज कर दी, हर चीज़ जो payment है, वो machines पर आ गई, यह कितना बड़ा कमाल किया, और फिर इसी के साथ उनकी कुछ और जो steps उन्होंने लिए हैं, उसके उपर लोगों ने उसको कहा, कि second किया, और उसको endorse किया, अच्छा फिर, जब सवाल किया जाने लगा, तो कि भई कौन, कौन आ रहा है, तो लोगों का कहना था कि और कौन आएगा, नहीं बहीं नजर आ रहे हैं, मुदी सा भी नजर आ रहे हैं, और कौन आएगा, वहीं आएगा, और किसका नाम ले ह आएगा, काफी लोगों का, जिससे उन्होंने बात की, जिससे भी बात की, यानि उनका यही कहना था, अच्छा कुछ लोग यह लिख रहे हैं, मुदी चार सो पार, तो यह मैं आपको अभी बताती हूं कि इसके बात मुदी प्रेडिक्शन क्या है, चार सो पार, यह कितने पार, यह बताते हैं, अच्छा फिर इसके बाद, उन्होंने यह जरा एक हिस्ट्री पे नजरे डाली है, और इस हिस्ट्री में उन्होंने नरेंदर मुदी सहाब का, जब से स्टार्ट हुआ करियर, तब से जो है, उन्होंने बताया कि कैसे वो सियासत में आया, चार उसके मुझे भी बड़ी हैना नहीं हुई कि आठ साल की उमर में, जब वो सिरफ एटी एर्स के थे, तो तब ही वो जो RSS है, उसकी मीटिंग्स में जाया करते थे, उसके जलसों में जाया करते थे, और वहां से उनकी जो सियासत है, वो परवान चड़ी, और इतनी चोटी उमर से वो इस तन्जीम इस ऑर्गनाइजेशन के साथ थे, और फिर उसके बाद एक वक्ती आया कि उसमें उनको एक जो ऑर्गनाइजेशन को देखने वाले होते हैं, वो वले जो डैजिगनेशन होते हैं, जर्गनेशन को मिला, पिर उन्होंने बड़ा उसके अंदर काम किया, तो चलने जी वीडियो के साथ हो कि भाई, इसमें तो कोई दोरी राय ने भाई साथ के मोदी साथ के एक पहले वीडियो देखी थी, कुछ रसा पहले इस वक्त इनकी जो वेल्स थी, टोटल वेल्स जो थी, वो दो करोड के उपर थी, आप तीन करोड होगी, वो तो बढ़ती ज भरती जाले खर्चा तो है कि एक बंदा है, अच्छा तो भायाली पंराला का सूर्फा लेता है, वो तीन करोड में से हो सकता है पैना हो, तो तो ट्रेग जखल का जो चैनल ते अपना बेरूड वागल है, पंरा क्रोड का मूं कैसे आ गया, आप ने वो किदर लेका है, आप अच्छा उंगा गौंजा ख़डा हो, इस ने अच्छा तो हमारा शभाज श्री पहे तो तखाई ही लेता है, ओ इंडिया में कारी-कारी नहीं बैट पनाने करीं बोदी साहर के लिए, तो फिर साथिय अरव के अंद अच्छे, ते ते डिया होगा, दुनिया में इस्ट से एक अरव करना है रिकानी करना है उप वह बंद्रों पे इतनी वनकाश ही कर सकते तो फरनीचर की लेन आऄना थे बैलने कर सकते थे, अजी को बोदा है, इस चाहन थे खास बनानी अप किसी से बना बनाना हो खास वीडिया किसी को बन सकते ओगा है।। वह गिफ्त दिया मान लिए भी गिफ्ट हो गया, आगे चलो भाई, गिफ्ट हो गया, आगे क्या चलने हैं भाई अभारे जो आप बंदे हैं, बरक एडिया के खुद, मैंने एक वीडियो देखे ती जिसमें, जो पीजेपी के लिडर थे हो, एक बाद है, बहुती ची सचे बहुत है, कभी सब्सक्राइब करने हैं, बहुत है, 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 ब लंदन दुबाई साथियर पाकिस्टान योजिलेंड पालाज चेंट्रियों उसका गाम छोट तचल बड़ा ले इंडिया दिमें विद्रस मैंनों से मिलते ही नहीं को बैंदन नहीं फिल्पी उन्होंने कभी इतने में नी कपड़े नी पैने इतने में गाड़िया नी रखी मुदी साथित्रा मेंना लेने पंद्रा लाग का सूट पैंटी मरियम कोया कर लेती मेकप ये चारीज पजास थार कर लेती है तो क्या लंदन दे लात हो का है का आम साता से अतुलन का उता है लोग उनको गिफ्ट देते हैं और वो अप्शन करते हैं पत्ता है अब एक रौड के उनको चीज दो ना गिफ्ट को मुदी साथ को वो पांच क्रॉड का भिग जाना तो वो वेलियो बढ़ जाती है वो जब पंद्रा लाग के सूट का तर रहते हैं वो क्रॉड में मिका था फंद्रा लाग का आपके साथ हैं यक रोडा में बेज किरो मिया थका उने कि ना पका भिता भाला का लगा एटी चलो 50,000 यह लो ममने की नागने कि बाहना यह लिए को कॉंभा आ इसा ऐसने के सब्सक्राओं। को सब्सक्राइब क्वाइंब में सिस्जाओं। तो ब्रेंड है तो ब्रेंड है तो गारी जो चिलाते हैं इतनी मेंडी तो गॉर्मेंट की मशीनरी इस्तमाल जड़ते हैं अपनी नहीं है अपने खर्चे पर देती है तरह किसका है वो अवां का होता है वह सब्सक्राइब कर अपने खर्चे पे जाना था पर अपने खर्चे पे जाता था एक सोब है कितने मिलियन में खर्चा हुआ था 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 है निएक सौब ने पास यह भाई बोर है के मुदी। सर्सें अच्छा कांट सा है हमारा शबाश रीं पें अपक्षा कलुक्षा करोजा न स्कू ने भाई सा में चूंद रसे हैं . वो ख़ंचा नियुक्तव इसका हंगा प्ळाल मैंने। oso को मिन लेखा क्षा यहार जीती खिंगे लेखे में वहांदे ls वाई साथ है लो एक बंदा कुरसी पर इसकी पावर ही नहीं वो का के सकता है भी आता है उतर गया जनीर तरा गया जैनीर तरा मैं देखिया वीडियो जोच बीजिए अब इस देखिया सबूत लुट रहा है तो इस जाए बहुत हो गही नौ माई का वाक्टा हुआ तो सारा के वुनागा पर डाल दिया लिए यह नहीं तूद कॉंपर भीड़ा रहे हैं कोई उन्हें किया आगे चालो आगे चालो आगे चालो आगे एक बंदा सरकार में अब आप ऐसे बोल रही रह रही है तो पर से नहीं गंदा भी आने का मौसम है पिर भी ले लिए मैं तो बोलता हुआ पिर typical कि अदेहां ने किया हृँ है अदेहा है जिनका हांता है जाकर ने कर किया या दोतरे सभास भू साथ वह चुछाय इसके अंदर है, ये मैं लेको सुनी है सब्सक्राइब का मालक है लेकिन यह भी है लेकिन यह भी है लेकिन लोग वोट देते हैं चुनते हैं अच्छी सारब्रा तो कह सकती है ना कंट्री के सारब्रा भूती सार लीडर है लेकिन हमारे खराज लाक ने तेटी साल खूमत में रहे उसमें उसके एक अपनी गारी किलाबा कोई चीज नहीं दुनिया में मैं कहता हूँ सब से अच्छा है ना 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 खराज लाक की तरीक उठा लें इंडिजिन भी कबाई देंगे सियासत में ना उसकी पार्टी में अपनी जगह पर अच्छा है जिसको जैसा लग रहा है अच्छा मोदी साब टाधी ना खूलते है तो हमको कर था हुआ हमारे अवार के लुए वो बनता है वाई तो मैं कब कहरा हूँ आँए वो अपनी पैसे नहीं है वो अवाँ के पैसे बगाने में पहुती है जाने जारा है कभी किसी को छोड़ने जा रहा है कभी ब्रेकपास्ताहिए वैसे मोती साब के पास तो पैसा नहीं वैसे दूसरे लीडरों के पास अर्बो रुपए पड़े लेकिं मोती के दोस्तों के पास अर्बो मिलियन है ये तो है उनके माफ भी कर देते हैं अर्ण कई अर्ण के बेटे नवाजरी नाव करों के नाव पर पंद्रा सो करोन निकलाया नौकरों के नाम होगी पर एंपी नहीं होगा और सारी लिए लागे करते हैं कि इदर भी उता गर इदर उता भाई साब हम भी खराब तो वह भी खराब फिर फर्क क्या रहा फिर तमाचा तो ना हमारे बड़े-बड़े बिजिनसमेंट भैसा ऐसी करते हैं वो एक आदा कमरा बढ़ाया तो उसको आगे का देते हैं तो फर्क तो नहीं नहीं ना पर भाई कर भाई कर पर फर्क अपर उनको तो आना जटी है कि अधिक नारे मुश्क में भी होई चरता है अधिक नारे मुश्क में भी खरते हैं तो को पर दो करौर हो रहा है तो जोड़े जूट